हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Haresh classes पर। जैसा कि हम लोग 2024 में यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के अंतर्गत जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है तीन से सोलह डीवी, इस क्वेश्चन पेपर को मैं आप लोगों को छोटे-छोटे पार्ट्स में विद सॉल्यूशन प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो आज हम इस क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन नंबर नाइन है इसे आपके समक्ष बहुत ही आसान शब्दों में डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि निर्देश है, read the following extract carefully. आ रहे जो एक्सट्रैक्ट है यानी कि है जो स्टेंजा है इसे सावधानी पूर्वक पढ़िए। And answer the questions that follow, और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से यह स्टेंजा एक मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेंजा है और कीपिंग क्वाइट नामक जो पोयम है इसका ये मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेंजा है। इस पोयम से इसे बहुत अच्छे से तैयार कर लें आप। तो थोड़ा सा मैं इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन आप लोगों को बता देता हूँ। Perhaps the earth can teach us, शायद पृथ्वी हम लोगों को सिखा सकती है। अगर यहाँ आपसे पोइटिक डिवाइस या फिगर ऑफ स्पीच पूछा जाए तो पर्सोनिफिकेशन है साथियों, क्योंकि कोई व्यक्ति ही आपको कुछ सिखा सकता है। यहाँ नॉन लिविंग थिंग को आपको एक लिविंग थिंग की तरह ट्रीट किया गया है। तो जब नॉन लिविंग थिंग को एक सजीव की तरह ट्रीट किया जाए तो वहाँ आपका पर्सोनिफिकेशन फिगर ऑफ स्पीच होता है। ध्यान रखें, पेपर पूछ सकता है। तो शायद पृथ्वी हम लोगों को सिखा सकती है क्या, as when everything seems dead, जैसा कि जब प्रत्येक चीज़ें मृत प्रतीत होती हैं, and later proves to be alive, और बाद में वे जीवित सिद्ध हो जाती हैं। जैसा कि आपने देखा होगा, कोई भी सीड्स है यानी कि बीज है जिसे आप, आ, पृथ्वी के अंदर लगा देते हैं और कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि वह एक पौधे के रूप में विकसित हो जाती है। तो ये बात यहाँ कही गई है कि शायद पृथ्वी हम लोगों को सिखा सकती है, जैसा कि जब प्रत्येक चीज़ें मृत प्रतीत होती हैं और बाद में वे जीवित सिद्ध हो जाती हैं। Now I will count up to twelve. अब जो आपके पोइट हैं पेब्लो नेरूडा, वो कहते हैं अब मैं बारह तक गिनूंगा, एंड यू कीप क्वाइट, और आप शांत हो जाएंगे, एंड I will go, और मैं चला जाऊंगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, what lesson can the earth teach us, यानी कि पृथ्वी हमें कौन सा अध्याय सिखा सकती है।
तो अभी आपने देखा कि जब प्रत्येक चीज़ें मृत प्रतीत होती हैं और बाद में वे सिद्ध हो जाती हैं, इस अध्याय को वह हमें सिखा सकती है। चाहे तो आप यहाँ से बना सकते हैं, the earth आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आप कैन लिख देंगे, आगे टीचर्स ये आपको लिखना है। The earth can teach us, शायद पृथ्वी हमें सिखा सकती है, नहीं तो पूरा यहाँ से लिख दें, perhaps the earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive. ये पहले क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, व्हाट रिमेन्स अलाइव, यानी कि क्या जीवित रहता है, when everything seems to be dead, जब प्रत्येक चीज़ें मृत प्रतीत होती हैं तो क्या जीवित रहता है, तो आप कहेंगे पृथ्वी। तो यहाँ से आप वॉट हटाएंगे और इसी की जगह पर लिख देंगे only the earth, only the earth, और पूरा लिख दें रिमेन्स अलाइव, केवल पृथ्वी ही जीवित रहती है, when everything seems to be dead, जब प्रत्येक चीज़ें मृत प्रतीत होती हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपसे कहा है what does the poet ask us to do, यानी कि कवि हमसे क्या करने के लिए कहता है। तो यहाँ डू की जगह पर आपको आंसर लिखना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन से ही बनाएं, तो आप लिखेंगे the poet, the poet, what को आप हटा देंगे, डज हटाएंगे, आस्क का आपको फिफ्थ फॉर्म लिखना है यानी कि एस या एस फॉर्म, तो ये हो जाएगा आस्क, आगे लिख देंगे अस टू। अब क्या करने के लिए कह रहा है, तो आप देखेंगे कीप क्वाइट, यानी कि शांत रहने के लिए, तो लिख दीजिएगा टू कीप क्वाइट। ये हो गया आपके थर्ड क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, द पोइट आस्क अस, कवि हमसे कहता है टू कीप क्वाइट, शांत रहने के लिए। तो I hope ये क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। अब मुझे आप बताएंगे, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो ऊपर की जो लाइंस आपको दी हैं इनमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच या पोइटिक डिवाइस या लिटरली टर्म्स यूज हुआ है, तो कौन सा है वो आप मुझे कमेंट में आंसर सेंड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। और ये स्टेंजा, आ, इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। इसके बाद ये तीन इम्पोर्टेंट सेंट्रल आइडिया हैं जो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। Thanks for watching.